नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, REET ( mains ) exam के लिए शैक्षिक परिदृश्य और तकनीकी से 40 बेहद महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन हम करने वाले हैं। पूर्णतः एग्जाम पैटर्न के अनुसार ये जो प्रश्न हैं बनाए गए हैं, तो पूरे प्रश्नों को अटेंड करना साथियों लास्ट समय में आपके लिए ये बेहद उपयोगी रहेंगे। शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 1 है, इनमें से असंगत का चयन कीजिए। जो असंगत या गलत है उसका चयन पहले प्रश्न में करना है। पहला विकल्प शिक्षावाणी 11 मई 2020, शिक्षा दर्शन 1 जुलाई 2020, बालिका शिक्षा फाउंडेशन 20 मार्च 1995 और निष्ठा 21 अगस्त 2019। तो ये डेट दी गई है, इनमें आपको जो डेट गलत लगे वो आपको पहले प्रश्न में देखना है। साथियों, निष्ठा की शुरुआत 21 अगस्त 2019 को की गई थी, बालिका शिक्षा फाउंडेशन की शुरुआत 20 मार्च 1995 को की गई थी और शिक्षा वाणी की शुरुआत 11 मई 2020 को की गई थी। लेकिन शिक्षा दर्शन की शुरुआत 1 जुलाई 2020 को नहीं की गई थी, बल्कि शिक्षा दर्शन की शुरुआत कब हुई थी? 1 जून 2020 को। तो आपके पहले प्रश्न में जो विकल्प नंबर 2 है आपका आंसर होगा। साथियों, प्रश्न संख्या 2 की ओर बढ़ेंगे। दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 2 में क्या पूछ रहा है। देखो, आज का ये सेकंड वीडियो है। पहला वीडियो मैंने अधीनस्थ बोर्ड के जो पेपर पुराने हुए हैं उनका एक वीडियो मैंने अपलोड किया है। उसमें एक प्रश्न में पूछा गया स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से संबंधित। साथ ही उसमें अलवर भी ऑप्शन में था और उसमें उदयपुर भी ऑप्शन में था। भाई इसके अंतर्गत जो है 7 जिलों से ही होकर गुजर रहा है, जिसमें अलवर भी है और उदयपुर भी है। बाकी फाइनल आंसर की मैं उदयपुर आंसर मान रखे उस आधार पर मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो दूसरा प्रश्न देखेंगे, गार्गी पुरस्कार में दी जाने वाली 6000 रुपये की राशि उपलब्ध करवाई जाती है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर राजस्थान के द्वारा, प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा, राज्य शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद उदयपुर के द्वारा या निदेशक माध्यमिक शिक्षा बीकानेर के द्वारा। तो जो गार्गी पुरस्कार में राशि दी जाती है 6000 रुपये की, वो किसके द्वारा उपलब्ध करवाई जाती है? दूसरे प्रश्न का आंसर रहेगा साथियों, गार्गी पुरस्कार में 6000 रुपये की राशि जो दी जाती है वो निदेशक माध्यमिक शिक्षा बीकानेर के द्वारा उपलब्ध करवाई जाती है। चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 2 का सही आंसर है। चलिए प्रश्न नंबर 3 की ओर बढ़ेंगे। तो तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोरोना बाल कल्याण योजना को लागू करने की घोषणा कब की थी? 12 सितंबर 21, 12 जून 21, 1 जनवरी 21 या 10 अगस्त 2020। देखो तीसरे प्रश्न में देखें तो कोरोना बाल कल्याण योजना को लागू करने की जो घोषणा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी के द्वारा की गई थी साथियों, वो घोषणा कब की थी इन्होंने? 12 जून 2021 को की थी साथियों। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 3 का सही आंसर है। चलिए प्रश्न नंबर 4 की ओर बढ़ेंगे। मैंने ऐप पर study with PN Lodha जो एप्लीकेशन है वहां पर 149 वाले कोर्स में साथियों 3 टेस्ट अपडेट कर दिए हैं सुबह लगभग 8:30 बजे के आसपास। वो जो पेपर है वो बहुत ही शानदार तरीके से पेपर बनाए गए हैं, पूरे 150 प्रश्नों के मैराथन पेपर है।
लेवल 1 का पूरा 150 प्रश्न का पेपर है, लेवल 2 SST का पेपर है और लेवल 2 हिंदी का पूरे 150 प्रश्नों का पेपर अपलोड कर दिया गया है, तो उस टेस्ट को जरूर अटेंड करिएगा। चौथा प्रश्न है, मुख्यमंत्री राजश्री योजना के अंतर्गत 12वीं कक्षा उत्तीर्ण करने पर पात्र बालिकाओं को कितनी राशि देने का प्रावधान है? 4000 रुपये की राशि, 5000 रुपये की राशि, 11,000 रुपये की राशि या 25,000 रुपये की राशि। तो देखो, मुख्यमंत्री राजश्री योजना की बात की जा रही है। जब इस योजना में जो पात्र बालिका है वो कक्षा 12वीं उत्तीर्ण करेगी साथियों, तो उनको कितने रुपए की राशि प्रदान की जाएगी? इस योजना के तहत 25,000 रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। कौन सी योजना के तहत? मुख्यमंत्री राजश्री योजना के तहत। चौथा विकल्प आपके चौथे प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 5 की ओर। पांचवा प्रश्न देखेंगे साथियों, प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों को मान्यता प्रदान करता है कौन? ब्लॉक प्राथमिक शिक्षा अधिकारी, जिला शिक्षा अधिकारी, माध्यमिक शिक्षा निदेशक या प्राथमिक शिक्षा निदेशक। तो जो प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालय होते हैं इनको मान्यता, भाई मान्यता किन स्कूलों को लिए जरूरी है? जो प्राइवेट विद्यालय होते हैं साथियों, जो निजी विद्यालय होते हैं उनके लिए ही मान्यता की आवश्यकता पड़ती है। भाई गवर्नमेंट विद्यालय के लिए मान्यता की आवश्यकता थोड़ी पड़ती है, वो तो गवर्नमेंट के द्वारा खोले जाते हैं। तो प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों को मान्यता प्रदान करने का कार्य प्राथमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा किया जाता है। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर 5 का सही आंसर है साथियों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 6 की ओर बढ़ेंगे। छठा प्रश्न है आपके, नन्ही कली योजना का संबंध किस जिले से है? उदयपुर जिले से है, बीकानेर जिले से है, जोधपुर जिले से है या गंगानगर जिले से है? तो इनमें से जिस जिले में नन्ही कली योजना चलाई गई थी वो कौन सा जिला है साथियों? छठे प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। नन्ही कली योजना जो है ये उदयपुर जिले में चलाई गई थी। कौन से जिले में? उदयपुर में। पहला विकल्प आपके छठे प्रश्न का आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 7 की ओर बढ़ेंगे। तो सातवां प्रश्न है, राजस्थान शिक्षा सलाहकार मंडल की स्थापना कब हुई थी? 1948 में, 1960 में, 1951 में या 1952 में? तो इनमें से जब राजस्थान शिक्षा सलाहकार मंडल की स्थापना की गई थी वो सन आपको प्रश्न नंबर 7 में देखना है। भाई राजस्थान शिक्षा सलाहकार मंडल की स्थापना इनमें से कब की गई थी साथियों? 1951 में की गई थी। थर्ड विकल्प आपके प्रश्न नंबर 7 का सही आंसर है। कमेंट करके जाना लास्ट में कि 40 में से कितने प्रश्नों को सही किया है। 1/3 माइनस मार्किंग भी है साथियों, प्रश्न को गलत करने पर 1/3 नंबर भी कम किए जाएंगे। नेक्स्ट आठवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए प्रश्न नंबर 8 को देखते हैं। प्रश्न संख्या 8 है, SMC की कौन सी धारा में विद्यालय प्रबंधन समिति की कार्यकारिणी समिति के गठन का प्रावधान किया गया है? धारा 5 में, धारा 7 में, धारा 10 में या धारा 12 में?
तो SMC में वह धारा बताना है जिसमें जो SMC की कार्यकारिणी समिति है उसके गठन का प्रावधान है साथियों। तो SMC की कार्यकारिणी समिति के गठन का प्रावधान कौन सी धारा में किया गया है? धारा नंबर 12 में किया गया है। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न 8 का सही उत्तर है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 9 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। 9वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 9 है, social media internet for learning engagement का ध्येय वाक्य है, रोज सवेरे 9 बजे हर घर स्कूल घंटी बजे, मिस्ड कॉल दो कहानी सुनो, हमारे शिक्षक हमारे नायक, प्यारे बच्चों कान लगाओ। ये जो चार आदर्श वाक्य यहाँ पर दे रखे हैं, इनमें से जो आदर्श वाक्य social media internet for learning engagement का है वो वाक्य आपको प्रश्न संख्या 9 में देखना है। और साथियों प्यारे बच्चों कान लगाओ, ये तो आपके शिक्षा वाणी का आदर्श वाक्य है। सवेरे 9 बजे हर घर स्कूल घंटी बजे, बिल्कुल ये जो पहला विकल्प है ना, social media internet for learning engagement का ध्येय वाक्य साथियों। अब इसका पूरा नाम है ये तो सोशल मीडिया वाला, तो इसको शॉर्ट में किस नाम से जाना जाता है? इस्माइल के नाम से जाना जाता है मित्रों। इस्माइल का आदर्श वाक्य रोज सवेरे 9 बजे हर घर स्कूल घंटी बजे है। पहला विकल्प आपके प्रश्न संख्या 9 का सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 10 की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए 10वें प्रश्न को देख लेंगे। प्रश्न संख्या 10 है, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार अंतिम स्तर पर छात्रों की आयु निर्धारित की गई है। 12 से 18 वर्ष, 13 से 18 वर्ष, 14 से 18 वर्ष और इनमें से कोई भी नहीं। तो 10वें प्रश्न में हम देखें भाई कोई नहीं को तो आप हटा दो, 5 + 3 + 3 + 4 ये फॉर्मूला है NEP 2020 का। अब इसमें अंतिम स्तर कौन सा है? ये वाला, जिसमें बालक कक्षा 9वीं से 12वीं तक अध्ययन करता है साथियों। और इसमें जो आयु निर्धारित की गई है वो कौन सी है? 14 वर्ष से लेकर के 18 वर्ष तक। थर्ड विकल्प आपके प्रश्न नंबर 10 का सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या 11 की तरफ। तो 11वां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर 11 में क्या है आपके, हवा महल कार्यक्रम के अंतर्गत 3 से 6 वर्ष के बच्चों के लिए कौन सी विषय वस्तु है? आज की कहानी, आज की किताब, आज की गतिविधि और टीचर कॉर्नर। तो देखो एक कार्यक्रम चलाया गया था हवा महल कार्यक्रम, और इसके अंतर्गत 3 वर्ष से लेकर के 6 वर्ष तक के जो बच्चे हैं इनके लिए जो विषय वस्तु है साथियों, कौन सी विषय वस्तु है? तो 11वें प्रश्न का आंसर रहेगा आपके विकल्प नंबर 1, इनके लिए आज की कहानी विषय वस्तु है। पहला विकल्प आपके 11वें प्रश्न का आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 12 की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो 12वां प्रश्न देख लेते हैं।
राजस्थान में RTE का नाम है RTE अधिनियम 2009, RTE अधिनियम 2010, RTE अधिनियम 2011 या RTE अधिनियम 2012। तो RTE जो अधिनियम है इसको राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है साथियों? 12वें प्रश्न का आंसर देखते हैं। भाई राजस्थान में RTE अधिनियम को RTE अधिनियम 2011 के नाम से जाना जाता है। विकल्प नंबर 3 आपके प्रश्न नंबर 12 का सही आंसर है। देखो RTE जो 2009 है इसको लागू करने के लिए गवर्नमेंट ने, केंद्र सरकार ने 3 वर्ष तक का समय दिया था अधिकतम, कि 3 वर्ष के भीतर भीतर आपको RTE अधिनियम लागू करना है। और राजस्थान में कब लागू हुआ था? 2011 में। इस वजह से इसको RTE अधिनियम 2011 कहा जाता है राजस्थान में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 13 को देखेंगे मित्रों। प्रश्न नंबर 13 है, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का संचालन किसके द्वारा किया जा रहा है? शिविरा के द्वारा, आयुक्तालय मिड डे मील के द्वारा, एकीकृत स्कूल शिक्षा संकुल के द्वारा या राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा। तो देखो वर्तमान में एक योजना चल रही है विद्यालयों में, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना, बहुत इंपॉर्टेंट योजना है साथियों ये। इसका जो संचालन किया जा रहा है शिविरा शिक्षा विभाग राजस्थान के द्वारा किया जा रहा है क्या? जी नहीं, बल्कि इसका संचालन किसके द्वारा किया जा रहा है साथियों? आयुक्तालय मिड डे मील के द्वारा ही मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का संचालन किया जा रहा है। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न 13 का सही आंसर है। चलिए 14वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। तो आपके प्रश्न संख्या 14 है, असत्य कथन है। जो कथन असत्य लगे वो आपको प्रश्न नंबर 14 में देखना है। पहला विकल्प है Diksha digital infrastructure for knowledge sharing, दूसरा है दीक्षा का आदर्श वाक्य हमारे शिक्षक हमारे नायक, तीसरा है दीक्षा को लॉन्च किया गया था 5 सितंबर 2017 को, और चौथा है दीक्षा राइस, इसका प्रारंभ सत्र 2017-18 में। तो भाई 14वें प्रश्न का आंसर बताओ। जो कथन आपको प्रश्न संख्या 14 में असत्य लगे वो आपको देखना है। तो भाई दीक्षा का पूरा नाम क्या है? Digital infrastructure for knowledge sharing. ये क्या है साथियों? दीक्षा का पूरा नाम। दीक्षा का आदर्श वाक्य क्या है? हमारे शिक्षक हमारे नायक। दीक्षा को लॉन्च किया गया था 5 सितंबर 2017 को। तीनों कथन सत्य है, तो कौन सा कथन असत्य है? दीक्षा राइस का ये कथन असत्य है कि इसका प्रारंभ सत्र 2017-18 है, क्योंकि दीक्षा का प्रारंभ सत्र कब से है? 2018-19 से है। तो आपके प्रश्न संख्या 14 में जो चौथा विकल्प है यह आपका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 15 की ओर बढ़ेंगे। तो 15वां प्रश्न क्या पूछ रहा है देख लेते हैं साथियों। दीक्षा राइस की विशेषता है अध्यापक अपना व्यक्तिगत पेज इस पर बना सकता है, अध्यापक अपनी प्रगति का मूल्यांकन इस पर कर सकता है, कक्षा के संसाधनों का उपयोग और इनमें से सभी। तो भाई एक तो है दीक्षा और एक है दीक्षा राइज। साथियों दीक्षा राइज की विशेषताओं की बात करें तो पहली विशेषता भी दीक्षा राइज की है, दूसरी विशेषता भी दीक्षा राइज की है और तीसरी विशेषता भी दीक्षा राइज की है। तो कौन सा विकल्प आपके 15वें प्रश्न में सही रहेगा? जो चौथा विकल्प है इनमें से सभी वाला, ये आपके प्रश्न नंबर 15 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 16वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न संख्या 16 है, किस ऐप के माध्यम से संस्कृत शिक्षा के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त हो रही है? दीक्षा के माध्यम से, निष्ठा के माध्यम से, दीक्षा राइस के माध्यम से या देववाणी के माध्यम से? तो जिस ऐप के माध्यम से जो संस्कृत के जो विद्यार्थी है उनको साथियों संस्कृत की जो शिक्षा है गुणवत्तापूर्ण रूप से प्राप्त की हो रही है, वो कौन सा ऐप है? देववाणी। बिल्कुल देववाणी ऐप जो है संस्कृत से संबंधित है साथियों। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न 16 का सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 17 की ओर बढ़ेंगे तो 17वें प्रश्न को देख लेते हैं। अच्छा, देववाणी ऐप के बारे में ये भी पता होना चाहिए कि 18 अगस्त 2020 को इसका आरंभ किया गया था। किसका? देववाणी का साथियों, संस्कृत शिक्षा के लिए। 17वां प्रश्न देखेंगे, बालक की विषयवार व्यक्तिगत डायरी है। टाइपिंग मिस्टेक थोड़ी यहाँ पर हो रही है। बालक की विषयवार व्यक्तिगत डायरी है, पोर्टफोलियो, विद्यार्थी वार्षिक आकलन प्रतिवेदन, अध्यापक योजना डायरी और इनमें से सभी। तो अध्यापक योजना डायरी तो अध्यापक से संबंधित है, बालक की विषयवार व्यक्तिगत डायरी थोड़ी है। तीसरा गलत तो चौथा भी गलत। अब पहला या दूसरा विकल्प। 17वें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं मित्रों। बालक की विषयवार व्यक्तिगत डायरी जो है वो इनमें से कौन सी है? पोर्टफोलियो है। पहला विकल्प प्रश्न नंबर 17 का सही आंसर है। नेक्स्ट 18वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो चलिए 18वां प्रश्न देख लेते हैं। एक सेकंड रुकना थोड़ा सा। नो बैक डे के अनुसार माह के तृतीय शनिवार को आयोजित किया जाता है। बाल सभा मेरे अपनों के साथ, मैं वैज्ञानिक बनूंगा, खेलेगा राजस्थान बढ़ेगा राजस्थान और भाषा कौशल विकास। तो देखो नो बैक डे जो होता है ये प्रत्येक शनिवार को इसका आयोजन किया जाता है। इसमें साथियों जो महीने का जो तीसरा शनिवार आता है ना, इस दिन जो कार्यक्रम आयोजित किया जाता है वो इनमें से कौन सा कार्यक्रम है? तो नो बैक डे के अनुसार माह के तृतीय शनिवार को खेलेगा राजस्थान बढ़ेगा राजस्थान कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। 18वें प्रश्न का तीसरा विकल्प आपका आंसर है साथियों। प्रश्न संख्या 19 की ओर बढ़ेंगे तो चलिए 19वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 19 है, सॉफ्टवेयर की आवश्यकता के कारण है प्रेजेंटेशन बनाने के लिए, इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए, डाटा को व्यवस्थित करने के लिए और इनमें से सभी। तो ICT से इंफॉर्मेशन जो आपके सूचना एवं सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी जो है साथियों वहां से प्रश्न है ये। अगर बात करें सॉफ्टवेयर की आवश्यकता के कारणों की, तो सॉफ्टवेयर से ही हम प्रेजेंटेशन बनाते हैं, इंटरनेट का प्रयोग भी सॉफ्टवेयर के माध्यम से ही किया जाता है और डाटा को व्यवस्थित भी सॉफ्टवेयर के माध्यम से ही किया जाता है। मतलब इनमें से सभी वाला जो चौथा विकल्प है आपके प्रश्न नंबर 19 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 20वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों, तो चलिए प्रश्न नंबर 20 को देखते हैं। प्रश्न संख्या 20 है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है? 44वां अनुच्छेद है, 48वां अनुच्छेद है, 21A अनुच्छेद है या 50वां अनुच्छेद है? तो देखो भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद साथियों कौन सा है? प्रश्न नंबर 20 का आंसर रहेगा 21A ही वो अनुच्छेद है जिसके तहत 6 से 14 वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं इनको निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाती है साथियों। प्रश्न संख्या 20 में आपके तीसरा विकल्प आपका आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 21 की ओर बढ़ेंगे साथियों, तो चलिए 21 को देख लेते हैं। 21 है आपके, URL का पूरा नाम क्या है? Universal resource location, uniform resource location, uniform resource locator और यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। तो इनमें से URL का पूरा नाम पूछा गया है, ये भी आपके ICT से संबंधित ही प्रश्न है भाई। 21 का आंसर देखे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है URL वाला। एक तो URL का पूरा नाम, एक रैम का पूरा नाम, एक रोम का पूरा नाम, एक साथियों आपके इनके अलावा WW का पूरा नाम, CPU का पूरा नाम, और ये चीजें आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। एक वो आपके होती है ना MB, KB, GB, इन चीजों से संबंधित 100% क्वेश्चन बनने वाले हैं यहाँ से, तो इनको बिल्कुल क्लियरली कर लेना साथियों। 21 का आंसर देख लेते हैं भाई, URL का पूरा नाम इनमें से क्या है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर ही URL का पूरा नाम है साथियों। 21वें प्रश्न का तीसरा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर 22 की ओर बढ़ेंगे। 22वां प्रश्न है आपके, इनमें से कौन सा शैक्षिक नवाचार कोरोना काल के पश्चात शुरू नहीं हुआ? दीक्षा राइज, शिक्षा में बढ़ते कदम, स्टार बैक टू स्कूल और नो बैक डे। तो कोरोना काल के पश्चात शुरू नहीं हुआ भाई। नो बैक डे का प्रारंभ भी कोरोना काल के पश्चात किया गया था साथियों। राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम भी कोरोना के पश्चात शुरू किया गया था। अब पहला या तीसरा विकल्प, तो 22 का आंसर देखे भाई, दीक्षा राइस जो है साथियों, दीक्षा राइस का जो प्रारंभ है ये कोरोना काल के पश्चात शुरू नहीं हुआ था। पहला विकल्प आपके 22वें प्रश्न का आंसर है। चलिए 23 की ओर बढ़ेंगे, तो 23वां प्रश्न देखेंगे भाई आपके 23 है, राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना किस वर्ष में लागू की गई?
2002, 2005, 2007 या 2010 में। तो राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना की बात की जा रही है, कब से इसको लागू किया गया था साथियों? 23 का आंसर रहेगा विकल्प नंबर 2। राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना 2005 से लागू की गई थी। 2005 में भी कब से साथियों? 7 अक्टूबर 2005 को ही मुख्यमंत्री सड़क योजना को लागू किया गया था राजस्थान में। बिल्कुल दूसरा विकल्प 23 का आंसर है। नेक्स्ट 24 की तरफ बढ़ेंगे मित्रों, तो 24वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 24 है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, फिर वापस रिक्त स्थान है, भाग तथा 27 अध्याय में विभक्त है। 4 भाग, 5 भाग, 6 भाग या 7 भाग। तो NEP 2020 जो है अगर हम बात करें तो इसमें टोटल अध्यायों की संख्या कितनी है? 27। लेकिन है ये तो आपको पता चल गया कि भाई NEP 2020 में टोटल अध्यायों की संख्या 27 है और इसके जो भाग की बात करें साथियों तो इसमें टोटल कितने भाग है? 4 भाग है। याद रखना है 4 तो भाग है और 27 अध्याय है। किसमें है ये? NEP 2020 में साथियों। पहला विकल्प 24 का आंसर है। नेक्स्ट 25 की ओर बढ़ेंगे। 25वां प्रश्न है आपके, इनमें से एक सेकंड थोड़ा सा, इनमें से आउटपुट इकाई का उदाहरण कौन सा है? मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर और इनमें से सभी। तो जो ICT से संबंधित प्रश्न आ गया वापिस, ये आउटपुट इकाई का उदाहरण है, वो उदाहरण आपको 25वें प्रश्न में देखना है। भाई आउटपुट इकाई के अंतर्गत मॉनिटर भी आता है, प्रिंटर भी आउटपुट इकाई है और स्पीकर भी आउटपुट इकाई है। तो ये तीनों ही आउटपुट इकाई के उदाहरण है साथियों। विकल्प नंबर 4 इनमें से सभी वाला जो है प्रश्न संख्या 25 का बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 26 की तरफ। तो 26वां प्रश्न देख लेंगे। शिक्षा वाणी हेतु शिक्षण सामग्री का निर्माण किसके नेतृत्व में हुआ? NCERT के नेतृत्व में, RSCERT के नेतृत्व में, RBSC के नेतृत्व में या NCTE के नेतृत्व में? तो शिक्षा वाणी के लिए, शिक्षा वाणी एक रेडियो शैक्षिक कार्यक्रम है, इसके लिए शिक्षण सामग्री का निर्माण जिसके नेतृत्व में हुआ था साथियों, किसके नेतृत्व में हुआ? RSCERT के नेतृत्व में हुआ था। दूसरा विकल्प 26 का बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या 27 की तरफ। तो 27वां प्रश्न देख लेंगे। गार्गी पुरस्कार किन छात्रों को प्रदान किया जाता है? माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को, CBSE से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को, केंद्रीय विद्यालय से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को या नवोदय से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को। तो जो गार्गी पुरस्कार है ये जिन छात्रों को प्रदान किया जाता है वो कौन से छात्र है साथियों? भाई नवोदय से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को नहीं दिया जाता, ना ही केंद्रीय विद्यालय से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को दिया जाता है, ना ही CBSE से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को दिया जाता है, बल्कि जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर है इससे जो उत्तीर्ण विद्यार्थी है और केवल छात्राओं को ही गार्गी पुरस्कार दिया जाता है साथियों। पहला विकल्प प्रश्न नंबर 27 का सही आंसर है। नेक्स्ट 28 की ओर बढ़ेंगे तो 28वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 28 है आपके, इनमें से असत्य कथन का चयन कीजिए। जो कथन असत्य लगे, गलत लगे वो देखना है।
RTE 2009 देश में लागू हुआ 1 अप्रैल 2010 को। RTE 2009 में कुल अध्याय 7, RTE 2009 में कुल धाराएं 39 और RTE 2009 का सबसे बड़ा अध्याय 3। तो भाई देखो 28 का आंसर देखे 28वें प्रश्न में, RTE 2009 देश में कब लागू हुआ था साथियों? 1 अप्रैल 2010 को, जम्मू कश्मीर को छोड़ करके, ठीक है। RTE 2009 में कुल अध्यायों की संख्या देखें तो 7 अध्याय है और वर्तमान में इसमें कुल कितनी धाराएं हैं? 39 है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा अध्याय 3 नहीं है RTE 2009 का, बल्कि RTE 2009 का सबसे बड़ा अध्याय कौन सा है? 4 है साथियों, जिसमें धारा 12 से लेकर के 28 धारा तक सम्मिलित है। 12 से 28 तक कौन से अध्याय में? अध्याय नंबर 4 में। तो फिर यहाँ आपके 28 का कौन सा विकल्प सही रहेगा? फोर्थ विकल्प आपका आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे 29 की तरफ। 29वां प्रश्न है, निम्न में से किसका उपयोग डाटा स्थानांतरण एवं संग्रहण के लिए होता है? फ्लोपी का, CD का, पेन ड्राइव का और इनमें से सभी। तो इनमें से जिसका उपयोग डाटा स्थानांतरण और संग्रहण के लिए होता है, फ्लोपी भी इसमें सम्मिलित है, CD भी इसमें सम्मिलित है और पेन ड्राइव भी इसमें सम्मिलित है। अर्थात इनमें से सभी वाला जो चौथा विकल्प है प्रश्न नंबर 29 का बिल्कुल सही उत्तर है साथियों। देखो ये द्वितीयक मेमोरी कहलाती है और इनमें जो डाटा संग्रहित होता है वो स्थायी होता है, ठीक है, स्थायी रूप से इनमें संग्रहित हम कर सकते हैं। बिल्कुल फोर्थ विकल्प 29 का सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 30 की ओर बढ़ेंगे तो 30वां प्रश्न पूछ रहा है, निजी विद्यालयों में निःशुल्क प्रवेश प्रक्रिया समय पर पुनर्भरण एवं समस्त कार्य की मॉनिटरिंग सत्र से ऑनलाइन की जा रही है। कौन से सत्र से? 2010-11 से, 11-12 से, 12-13 से या 13-14 से। तो भाई 30वें प्रश्न का उत्तर बताओ। प्रश्न संख्या 30 में देखें तो निजी विद्यालय जो है 25% सीटों पर निःशुल्क प्रवेश दिया जाता है साथियों निजी विद्यालयों में, और ये जो निःशुल्क प्रवेश प्रक्रिया समय पर पुनर्भरण और समस्त कार्य की जो मॉनिटरिंग है ये सत्र 2013-14 से ऑनलाइन की जा रही है। फोर्थ विकल्प 30वें प्रश्न का आंसर है। देखिएगा, जबकि निःशुल्क प्रवेश की जो प्रक्रिया है ये 2012-13 से दिए जा रहे हैं निःशुल्क प्रवेश। समझना बात को, अगर RTE 2009 में निःशुल्क प्रवेश की बात करें तो 2012-13 आपका आंसर होगा और ऑनलाइन की बात करें तो 13-14 आपका आंसर होगा। बिल्कुल क्लियर होना चाहिए सारी चीजें आपके। चलिए आगे बढ़ेंगे 31 की तरफ। 31वां प्रश्न, राजस्थान सरकार की अधिसूचना जो 18 मई 2020 को आई थी के अनुसार RTE act 2009 के तहत दुर्बल वर्ग के बालकों के अभिभावकों की वार्षिक आय अधिकतम मानी गई है 1.30 लाख, 2.30 लाख, 2.50 लाख या 4 लाख रुपए। तो आपके 31 का आंसर देखें भाई, जो दुर्बल वर्ग है मतलब वह वर्ग जो 25% सीटों पर प्रवेश ले सकता है, उनकी अधिकतम जो आय है वो कितनी मानी गई है? 2.5 लाख रुपए मानी गई है। तीसरा विकल्प आपके 31 का सही आंसर है। नेक्स्ट 32 की ओर बढ़ेंगे तो 32वां प्रश्न देखते हैं साथियों।
मुख्यमंत्री शुभलक्ष्मी योजना कब से प्रारंभ की गई? 1 अप्रैल 13, 1 अप्रैल 14, 1 अप्रैल 15 या 1 अप्रैल 16 को? 32 का आंसर बताइए। देखो मुख्यमंत्री शुभलक्ष्मी योजना की बात की जा रही है। मुख्यमंत्री शुभलक्ष्मी योजना का जो प्रारंभ किया गया है कब से किया गया था? 1 अप्रैल 2013 से किया गया था। प्रश्न नंबर 32 में आपके जो पहला विकल्प है आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट 33 की ओर बढ़ेंगे। 33वां प्रश्न है आपके, कंप्यूटर में उपयोग किए जाने वाले उपकरण कहलाते हैं सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, फ्लॉपी या CPU। तो भाई ICT से संबंधित ये प्रश्न है आपके। अगर हम बात करें कंप्यूटर में जिन उपकरणों का उपयोग हम करते हैं उनको सॉफ्टवेयर नहीं कहते हैं, क्योंकि सॉफ्टवेयर उपकरण नहीं होते हैं, बल्कि उनको कहा जाता है हार्डवेयर। क्या कहा जाता है? हार्डवेयर कहा जाता है। 33वें में दूसरा विकल्प आपका आंसर होगा साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 34 की तरफ। तो 34 को देख लेते हैं। 34वां प्रश्न है आपके, महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास से संबंधित योजना नहीं है। उज्ज्वला योजना 2008, इंदिरा महिला शक्ति निधि, IM शक्ति उड़ान योजना और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन। तो इनमें से जो महिला सशक्तिकरण और बाल विकास से संबंधित योजना नहीं है वो देखना है। भाई उज्ज्वला योजना भी महिला सशक्तिकरण और बाल विकास से संबंधित है, इंदिरा महिला शक्ति निधि भी संबंधित है और IM शक्ति उड़ान योजना भी संबंधित है, लेकिन राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन का संबंध महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास से नहीं है। तो 34 में चौथा विकल्प आपका आंसर है। नेक्स्ट 35 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 35वां प्रश्न क्या है? RT act 2009 की किस धारा के तहत गैर सरकारी विद्यालयों को एंट्री लेवल कक्षा की 25% सीट पर प्रवेश देना होगा? धारा 12(1) ग, धारा 16(2) ग, धारा 26(2) क और धारा 1 ब। तो भाई देखो, जो 25% सीटों पर प्रवेश दिया जाता है एंट्री लेवल कक्षा कक्षा 1 से, जो गैर सरकारी मतलब जो निजी विद्यालय है, तो ऐसा जिस धारा में उल्लेख किया गया है वो कौन सी धारा है? धारा 12(1) ग है साथियों। वो पहला विकल्प आपके 35वें प्रश्न का आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 36 की ओर बढ़ेंगे। तो 36वां प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर 36, कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है, कीबोर्ड, माउस, कंपाइलर और स्कैनर। तो भाई हार्डवेयर का संबंध उपकरणों से लिया जाता है साथियों। 36 का आंसर बताइएगा। देखो कीबोर्ड भी उपकरण है, माउस भी उपकरण है और स्कैनर भी उपकरण है, लेकिन कंपाइलर उपकरण का उदाहरण नहीं है, ये कंप्यूटर हार्डवेयर के अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया जाता है। तो 36 में आपके जो थर्ड विकल्प है आपका आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 37 की ओर बढ़ेंगे। 37वां प्रश्न देख लेते हैं। CPU का भाग है नियंत्रण इकाई, अंकगणित व तार्किक इकाई, संग्रहण इकाई और इनमें से सभी। तो CPU का भाग आपको प्रश्न नंबर 37 में देखना है। भाई देखो 37वें प्रश्न में CPU के अंतर्गत संग्रहण इकाई भी होती है, नियंत्रण इकाई भी होती है और अंक गणित व तार्किक इकाई भी होती है। मतलब ये सभी जो है CPU के भाग है। तो आपके 37 का विकल्प नंबर 4 सही रहेगा साथियों। नेक्स्ट 38वें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। 38 को देखेंगे, अनुप्रयोग के आधार पर कंप्यूटर के कितने प्रकार है? किसके आधार पर पूछा है? अनुप्रयोग के आधार पर। 1, 2, 3 या 4। तो मित्रों 38वें प्रश्न में आंसर देखें, अनुप्रयोग के आधार पर कंप्यूटर के टोटल कितने प्रकार होते हैं? 3 प्रकार होते हैं। 3 प्रकार कौन कौन से होते हैं? एक तो एनालॉग कंप्यूटर होता है, एक डिजिटल कंप्यूटर होता है और एक हाइब्रिड कंप्यूटर होता है। बिल्कुल तीसरा विकल्प आपके 38 का सही आंसर है। नेक्स्ट 39 की ओर बढ़ेंगे, जो कि आपका सेकंड लास्ट प्रश्न है साथियों। अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर करके जाइएगा और 149 वाला जो कोर्स है पर इस पर जरूर जो टेस्ट डालें, टेस्ट नंबर 18 लेवल 1 का, टेस्ट नंबर 15 लेवल 2 SST का और टेस्ट नंबर 16 लेवल 2 हिंदी का जो डाला है उसको जरूर अटेंड करिएगा मित्रों। 39वां प्रश्न देखेंगे, ICT से आशय है अंतर्राष्ट्रीय संप्रेषण तकनीक, भारतीय तकनीकी आयोग, सूचना एवं संप्रेषण तकनीक और संप्रेषण तकनीक का आदान प्रदान। तो आपको ICT का आशय अर्थ बताना है, पूरा नाम बताना है। भाई ICT को इंग्लिश में कहा जाता है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और इसको हिंदी में कहते हैं सूचना एवं संप्रेषण तकनीक। तीसरा विकल्प आपके 39वें प्रश्न का आंसर है। अब आज का अंतिम और 40वां प्रश्न देख लेते हैं साथियों। अंतिम और 40वें प्रश्न में क्या है? 1 फरवरी 2019 से शुरू की गई युवा संबल योजना निम्न से संबंधित है: कंप्यूटर ट्रेनिंग, कौशल विकास, बेरोजगारी भत्ता और युवाओं के लिए लोन स्कीम। तो भाई देखो, युवा संबल योजना की जो शुरुआत है 1 फरवरी 2019 से की गई थी और इसका जो संबंध है ये किससे है? युवाओं सॉरी यहाँ पर इसका आंसर है बेरोजगारी भत्ता। तीसरा विकल्प आपके प्रश्न नंबर 40 का सही उत्तर है। तो आज का ये कंप्लीट होता है साथियों शैक्षिक परिदृश्य और तकनीकी से संबंधित 40 महत्वपूर्ण प्रश्नों का वीडियो। मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में। अगला जो वीडियो आएगा आपके साइकोलॉजी और टीचिंग मेथड दोनों लेवल के लिए कम से कम 50 प्रश्नों का वीडियो लेकर आ रहा हूं, क्योंकि उसके हमने बहुत कम प्रश्न हल किए हैं। तो आज और कल पूरे 50-50 प्रश्न आपको शिक्षा मनोविज्ञान और शिक्षण विधियों के देखने को मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में।